कोई मुझे पेज नमबर बताओ कल का जो एक तो हो मोग बाद में डिसक्ट करने नीए विल स्टाट इस विद नेक्स पॉस्ट पर तो नमबर वन हमने सॉल किया था है ना तो लेट्स कम तो दो गॉस्ट नमबर टू पेज नमबर को बताए कि पिपी यह प्रैक्टिकल प्रॉ करण दो선 के दिया है देखो तो फ्रॉम्द फॉल्विंग ट्राइल बैलेंस उप मैसर मितेश हैं मंगेश हेलो एम स्लैश एस का मतलब होता है मेसर तो आपको पता है ना कि हेलो ध्यान दो अगर अन्मेरीड उमन है तो हम क्या लिखते हैं मिस मेरीड उमन है तो क्या लिखते हैं मिसेस मेरीड मैन है तो क्या लिखते हैं मिस्टर अगर unmarried man है तो क्या लिखते है master वैसे आपको पता है कि आप business के नाम के आगे भी हिंदुस्तान में कुछ ऐसे special honorary words लगाने की क्या है habit है तो वैसे business के नाम के आगे में में सर्स लिखते हैं क्या लिखते में सर्स और उसको हम लिख सकते अपना मान सनमान का अपना कल्चर है तो बैं नाम के आगे श्री श्रीमती सव कुमारी ये सब लगाते हैं तो business के नाम के आगे भी कुछ लगा दो तो बिजनेस को बोला जाता है क्या मेसर्स तो मेसर्स मितेश और मंगेश और रिक्वाइड टू प्रिपेड ट्रेडिंग प्रॉफित और लॉस अकाउंट एंड बैलेंश इसको बाद में देखेंगे सबसे पहले हमारी आदत के मुताभी फाइनल अकाउं दे देंगे इसकी डबल एंट्री बता दो कमिशन टू पार्टनर कमिशन अकाउंट को डेबिट और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को ट्रेडिए अउपर जाके धूंडेंगे audit fees और carriage audit fees के आगे क्या लगाएंगे a carriage कहीं दिख रहा है कि हाँ ये रहा इसके आगे क्या लगाएंगे a तो ये adjustment के लिए जगा छोणनी है बिलकुँ building is valued at 46,500 तो building में कुछ depreciation जरूर होगा किदर है building ये रही 48,000 की building को value करना है 46,500 पे मतलब 2000 रुपे का क्या लगेगा depreciation आगे की adjustment है furniture को depreciate करना है कितना percent से 5% से उपर आएंगे और furniture के आगे भी क्या लगा देंगे adjustment लगा देंगे उसके बाद है interest on partner का capital 2.5% per annum से capital पे interest business देता है तो ये business के लिए expense है interest on capital को debit और partners के respective capital account को credit write-up करने 1000 as a bad debt और maintain करना है RDD 3% of sundry debtors तो आईए यहाँ पे bad debt नाम की कोई चीज होगी पहले से है क्या नई है तो डेटर तो होगा sundry debtors में एक adjustment है bad debt की और एक adjustment है किसकी RDD की इधर पहले से कोई RDD है क्या नई है तो मतलब RDD भी नए से ही बनाना चाहिए तो आईए सबसे पहले बनाते इसका क्या format format में हम क्या करेंगे हाँ वही जो चीजें हमें जिन्दगी में करनी होती है वह चीजें करेंगे trading profit and loss account balance sheet और capital account भी बनाना पड़ेगा अब समझे आप लोग कि partnership के final account में capital account बनाना क्यों जरूरी है RDD account बनाने की क्या नहीं पड़ेगी जरूर क्यों क्योंकि एक ही calculation है RDD का तो विशेश कुछ load लेके मतलब नहीं है चलो बनाओ फिर format बनाओ तो चलिए भई हमारा तो बनके रेडी है पुरा format in the books of Mithesh and Manges trading account for the year 31st year ended 31st March 19 profit and loss account for the year ended 31st March 19 और balance sheet for the year 31st March 19 और partners के capital account आपका बन गया एक मिनिट थोड़ी लगता है भाई इसको एक सेकंड का काम है चलो बनाओ आई ये स्टार्ट करें क्या हाथ में पेंसिल उठाओ वन बाई वन हर चीज ट्रायल बैलेंस से उसकी सही जगा पर जानी चाहिए सबसे पहले स्टाउक कौन से तरिक का 1418 का मतलब ये कौन सा स्टाउक है ओपनिंग स्टाउक तो लिखो ट्रेडिंग अकाउंट में ओपनिंग स्टाउक 25 अजाग ये होगे पहली एंट्री दूसरा है बिल्डिंग जिसमें हमें क्या चार्ज करना है डेप्रीसियेशन बैलेंस सिट में इनर कॉलम में लिखोगे 48,500 अगला है हमारा कैरिएज ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में जाएगा और इसमें क्या है एज्जेस्मेंट 1780 अंदर के कॉलम में क्यों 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 की इसमें क्या करनी है हमें adjustment करनी है फैक्टरी का इंशुरंस ट्रेडिंग में जाएगा की P&L में अरे बाबा फैक्टरी का इंशुरंस ट्रेडिंग अकाउंट कितना है फैक्ट्री इंशुरंस 2700 फैक्ट्री से जुड़े हुए खर्चों को डायरेक्ट एक्सपेंस माना जाता है और यह एक्सपेंस कहां डेबिट होते हैं ट्रेडिंग अकाउंट में डेबिट होते हैं पोस्टेज पीनल के कहां डालोगे डेबिट में 1600 बिल्स रिसेवल हमारे एसेट से बैलेंशिट के एसेट साइड में 13700 एक लाइन छोड़नी है बिल्डिंग के नीचे 13700 बैलेंशिट के एसेट साइड में हमारे डेटर्स हमारे एसेट है 52500 अच्छे खासे दो तिन लाइन नीचे छोड़ देना 52500 अगे बड़ो रिटर्न इन्वार्ण मतलब कौन सा रिटर्न सेल्स रिटर्न किस में से माइनस होना चाहिए सेल्स में यहां जगा छोड़ देते हैं अपन टू सेल्स के लिए माइनस करेंगे रिटर्न इन्वार्ण कितना है बेटा? 1600 पर्चेसे ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट में 68900 अच्छा यहां टू लिख जिया है यहां क्या चाहिए? बाइए ओक्यों audit fees में adjustment है P&L के debit में लिखो 1800 अंदर के column loose tools हमारे assets है 32000 sundry data के नीचे चार लाइन छोड़नी चाहिए कम से कम loose tools 32000 balance sheet के asset side loose tools के बाद हमारे manufacturing expenses है बताओ कहा आएंगे? trading account 1820 1820 उसके बाद हमारे electricity charges है कुछ clear तो किया नहीं है कि factory के है या office के है तो उठा के कहां डाल सकते है अपन? P&L में audit fees के लिए एक लाइन जरूर छोड़ना कितना electricity charges? 2600 उसके बाद हमारे general expenses है 3400 3400 P&L के debit export duty यह माल को बेचने से जुड़ा हुआ खर्चा है कि खरीदने से? बेचने से तो कहां आएगा? P&L में शाबाज कितना है? 1000 cash in hand और cash at bank asset है 75 और 29 cash at bank cash in hand balance sheet के assets है उल्टा किया क्या है? चल आगे conveyance मतलब क्या रहता रहे? what is the meaning of conveyance? conveyance एक खर्चा है generally क्या होता है कि हमारे business में हमारे salesmen होते यह लोग होते जो हमारे काम करते वह बाहर जाते वसूली करने, माल बेचने, order देने तो उनका ticket भड़ा लगता है बाद में कई रूखते हैं तो खाना खाते फिर जब trip से वापस आते तो बिल अपने को दे देते कि इतना ticket लगा इतना खाने का खर्चा लगा या lodge का बिल लगा तो अपने पैसे उनको दे देते तो यह हमारा खर्चा है तो entry ऐसे सुरत में हम पास करते conveyance expense को debit और cash को credit तो conveyance हमारा expense है कहा आना चाहिए PNL के debit को याद रहेगा conveyance क्या है कितना है conveyance 4100 PNL के debit पुड़े चला फर्णीचर में depreciation है 64000 balance sheet में लिखेंगे inner column में कितना है furniture 64000 इनर column में नीचे एक line छोड़ने ही कि salaries हमारे expense है PNL के debit में 2000 रुपेज salary के बाद rent rates and taxes 3700 उसके बाद drawing है मीतेश की और मंगेश की यह दोनों के capital account में debit होने चाहिए तू drawing कितना कितना बेटा हो गया trial balance का पूरा debit site जहां जाना चाहिए तो महां चला गया अब आते creditors यह हमारी क्या है liability 38,000 बराबर है sales 175,000 ट्रेडिंग अकाउंट के credit में कितना है sales 1 lakh 75,000 capital credit balance opening है एक पचास और पचास मितेश का और मंगेश का buy balance bought down एक लाग पचास अजार और पचास अजार outstanding salary already दी हुई है कहां पर trial balance में इसका मतलब है कि इसकी double entry pass हो चुकी है salary को debit हो चुका है outstanding salary को credit हो चुका है तो यह हमारी liability है इसको कहां दिखाना चाहिए good कितना है बिटा दो हर्चा बिल्स पेबल भी हमारी liability है 18,000 return outward purchase में से क्या करने चाहिए minus कितना है बिटा 1,800 current account भी है किसका मितेश का और मंगेश का इसका मतलब है कि वो drawing की entry किसमें नहीं करनी चाहिए थी उसको कहां करना चाहिए direct current account हम एक काम करते है capital account बनाने से अच्छा है partners का कौन सा account बना लेते है current account इसी का नाम चेंज करेंगे कुछ नहीं थोड़ी सी काटपीट होगी यह opening balance यहां दिखाने का कोई से फिर मतलब नहीं है क्योंकि इसमें कोई changes होने वाले नहीं है जो भी होगा वो कहां होगा current अब current account में balance debit है कि credit है credit तो 3000 और 2000 कर डालेंगे आपके काटके 3 और कितना कर डालेंगे दो और फिर capital account का जो balance है वो direct कहां दिखा देंगे balance sheet सब कुछ अब current account में आएगा interest भी profit loss का share भी goods withdrawn भी everything will be adjusted in which account current capital account का balance change होगा ही नहीं जो balance BD है वही balance क्या रहेगा CD रहेगा कोनको ने partner के नाम मितेश और मंगेश बोलो मितेश का कितना था एक लाग पचास हजार मंगेश का कितना पचास हजार दोनों मिला के कितना दो लाग कहां दीखेगा बाहर के column में लाग के बोलो बड़ने बाहर के लाग कितना बाहर के लिए अगर नहीं अगर बाहर के बाहर दुछ हो गया सब कुछ आई अब क्या करते वन बाइवन एज्जेस में प्रोफिटर लॉस शेयर करने के लिए तो जो रेशो निकलेगा वो पूरा प्रोफिट लॉस निकलने के बात पता चलेगा पार्टनर्स और एंटाइटल टू गेट कमिशन आप वन परसेंट अन ग्रॉस प्रोफिट भी कब पता चलेगा जब ग्रॉस प्रोफिट निकल जाएगा क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू कर लो 23,700 बैलेंस शेट में डेबिट 23,700 बैलेंस और ट्रेदिंग अगांत में क्रेड़ ट्रेद लॉस फेटीट थसन शेवाँद रोट वैड़िट आल्राइट, आउट्स्टेंडिंग एक्स्पेंसेस में audit fee 400 रुपे, चलो, audit fee में add करो, और liability में दिखाओ, कितना रुपया? 400, यहाँ पर debit, तो liability में credit, आउट्स्टेंडिंग audit fees, कितना बेटा? 400, केरिएज भी आउट्स्टेंडिंग एच्छे सो, credit करो balance sheet में, और debit करो carriage में trading account में, 600 रुपे, is that okay? Building को value करना है 46,500 पर, आजाओ फिर building पर, balance sheet में आपको क्या दिख रहा है? Building दिख रहा है, 48,000 की building को, अगर 46,500 पर value करना है, इसका मतलब है, इस पर 2000 का क्या लगाना है? Depreciation, single entry से काम चलेगा क्या? नहीं, तो इसका Depreciation यहाँ पर credit, तो P&L में क्या करेंगे? Debit, किसका है यह building का? कितना? 2000, आप चाओ तो direct बाहर लिखा तो भी चलेगा, फरनीचर को भी Depreciation लगाना है, कितना? 5000, 5%, तो आजाओ फिर, यह रहे हमारे फरनीचर balance sheet में, माइनस क्या करेंगे इसमें से? 5%, Depreciation, बोलो 64,000 का 10% कितना होता है? 6,400, तो आदा कितना होगा? 3,200, तो भी इधर फरनीचर में Credit, तो P&L में Debit, 5% का Depreciation, इस देट ओके? चाल, Interest on Partner का Capital करना है, कितना परसेंट से? 2.5, आओ नीचे बनाओ Working Note No. 2, Interest on Capital, एक है मितेश, मितेश का Capital है, Opening 1,500, इस पर कितना परसेंट? 2.5%, मतलब 2.5 divided by 100, multiplied by, पूरे 12 मेंने का, एक लाख पचास हजार का, 10% कितना होता है? 15,000, तो 5% कितना होगा? 7,500, तो 5 से भी आदा कितना होगा? 3,750, उसी तरह करेंगे मंगेश के लिए, मंगेश का Capital है, 50,000, उस पर 2.5%, पूरे 12 मेंने का, अब पचास हजार का 10% कितना होता है? 5,000, तो 5% कितना होगा? 2,500, तो 5,500, तो 2,500 कितना होगा? 2,500 का आधा? 1250, तो इसकी डबल एंट्री क्या होगी? इंट्रेस्ट अन कैपिटल की? P&L को डेबिट और करंट अकाउंट को ग्रेडिट, बाइ इंट्रेस्ट, 3,750 और 1,250, ये होगी एक एंट्री और दूसरी एंट्री P&L को डेबिट, टू इंट्रेस्ट अन कैपिटल, एक है मितेश, दूसरा है कोण? मंगेश, मितेश का कितना आया था? 3750, मंगेश का 1250, चलो अगली अज्जेस्मेंट, गूड्स अप 900 वेर टेकन बाइ मंगेश, फोरीस कोन सा यूज? मंगेश के करन्ट अकाउंट को डेबिट और ट्रेडिंग अकाउंट को ख्रेडिट बाइ गूड्स विद्राउन? 900, ट्रेडिंग को क्रेडिट किया, मंगेश के करन्ट अकाउंट को करेंगे, डेबिट, टू गूड्स, मंगेश को करना है, बराबर है? 900, मंगेश का मीतेश को और मीतेश का मंगेश को करने का, नए, आल्राइटी, राइट आप करो, 1000 एस क्या? बैट डेट, आज आओ फिर, सबसे पहले तो बैट डेट राइट राइट आप करते हैं, संद्री डेटर से, इस में से माइनस कर देंगे क्या? बैट डेट, कितना रुप्या बेटा? 1000, और सिंगल एंट्री की डबल एंट्री? डबल, डेटर में हुआ क्रेडिट टो, डेबिट कहा होगा? पी एएनल में, कितना? 1000, बात यहां पे खतम नहीं हो रही है, कहानी आगे बड़ेगी, उसके बाद 3% क्या मेंटेन करना है? और डेडि, तो फिर से बैले इंचिट पे आएंगे, 52,500 के डेटर में से 1000 राइट आफ हो गया, तो कितना बचा? 51,200, इसमें से माइनस करेंगे, आर डी, डी, एट कितना परसें? कितना परसें? 3%, अब भई 51,200 का 3% कितना होता? उसके लिए नोट बना लेते हैं, नोट नमबर क्या? 3, RDD is equal to 51,200, multiplied by 3%, सिदिसी बात है, 51,200 का 10% कितना होता है? 51,20, तो 1% कितना होगा? 51,2, 512, रुपया 1%, तो 3% कितना? 1536, 1536, अरे, काटपिट करते बैटो, या दिमाग चलाओ, 1%, अगर 512 होता है, 500, 1%, 2%, 1000, 3%, 1500, बारा, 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 चलाओ, चलाओ, 1536, परफेक्ट कैलकुलेशन, वैसे आपको जैसा करना ठीक लगे, वैसा करो, आओ फिर 1536 का, RDD, RDD की डबल एंट्री बताओ, RDD में क्रेडिट, तो डेबिट कहा, P&L, 1536, बात बन गई, सब कुछ हो गया, अब भी दो एज्जेस्मेंट बाकी है, पहले तो कमिशन देना है, कितने परसेंट से, 1 परसेंट से, किस पे, ग्रॉस प्रॉफिट पे, तो पहले तो ग्रॉस प्रॉफिट निकालना पड़ेगा, फिर कमिशन की क्या करनी पड़ेगी, entry तभी क्या निकाल पाएंगे net profit बात समझ में आ रही है तो आओ फिर इसको tally करो और क्या निकालो gross profit निकालो gross profit निकालने से पेड़े inner और outer column की क्या कर लो total बोलो 68,900 में से 1,800 गये 68 में से एक गया कितना 67,100 इधर करते 1,75,000 में से एक गया 1,74 मतलब बचा 1,73,400 1,73,400 plus 900 plus 27,100 चलो करो कितना? 0 0 9 और 4, 13 और 7 20 2 आए, 3 और 2 5, 5 और 3 8 8 7 और 1 8 1,98,000 Error of Commission अच्छा, चलो 1,98 में से इन सब की सम को क्या करेंगे? माइनस करेंगे बोलो कितना था? 9,98 सम की gross profit Carriage अच्छा, Carriage रहे गया के बाहर किछना? Carriage को बाहर करो कितना? 2,3,8,0 बताओ, gross profit कितना? 90 90 99 1,000 देखो भई, अप अपना करो सब लोग 99,000 आता क्या? आया क्या 99,000? आया? आया? आया फिर working note बनानी पड़ेगी Commission की Note number क्या रहेगा? 4 Calculation of Commission अब Commission कैसा देना है? ध्यान से पड़ो किसको देना है? कितना देना है? क्या लिखा है Commission के बारे में? Partners are entitled to Commission 1% Each है, Each मतलब मितेश को भी मिलेगा और मंगेश को भी मिलेगा मितेश को मिलेगा 99,000 का कितना परसें बेटा? 1 कितना होता है 99,000 का 10%? 9,900 तो कितना आएगा? 9,90 तो मंगेश को भी कितना? 99,000 का 1% मतलब कितना? 9,90 अब कमिशन तो बिजनेस के लिए क्या है? Expense है Entry क्या करोगे? कमिशन को debit और current account को credit तो पहले तो अपन यहां आएंगे P&L के debit में लिखेंगे to commission एक लिखेंगे मितेश और दुसरा नाम लिखेंगे किसका? मंगेश का 9,90 मितेश का 9,90 मंगेश का चलो यहां पर debit किया तो इनके respective current account को क्या करना चाहिए? Credit भी करना चाहिए By commission 9,90 9,90 हो गया? अब निकालेंगे net profit और फिर बाटेंगे क्या ratio में? 3 to 1 तो उसके लिए अभी आना चाहिए अपने को P&L पे और P&L को क्या करना चाहिए हमें? बैलेंस करना चाहिए आजाओ पे P&L को बैलेंस करते हैं तो पहले तो gross profit लेके आजाओ इदा By Gross Profit कितना था gross profit? 99,000 पहले इनर आउटर कॉलम की टोटल करेंगे बोलो भाई इंट्रेस्ट 3750 और 1250 कितना? 5,000 और कमिशन 990, 990 1980 हो गया सब कुछ? तो फिर हमें जो मिलेगा वो कहलाएगा क्या? Net Profit और Net Profit भी दो लोगों में बाटेंगे कौन-कौन? एक जाएगा मितेश और दूसरा जाएगा किसको? मंगेश का चलिए भी टोटल करते हैं इधर की टोटल अगर 99,000 है तो आई होप Net Profit या आएगा Net Loss आना नहीं चाहिए ये तो पूरी खाट दोड़ करनी पड़ेगी फिर से तो निकालो कितना आता है? Anyone? ये बागी लोगों का आया क्या? 6, 3, 6, 8, 4 ये Net Profit आता है अनिकेट के इसाथ से उतना ही आया क्या? 6, 3, 6, 8, 4 फिर यहां लिखेंगे Note Number क्या? 5 Distribution of Profit एक जाएगा मितेश को 6, 3, 6, 8, 5 का एक क्या रेशो है रहे इनका Profit Sharing रेशो? 3 is to 1 तो इसके लिए Multiply करेंगे 3 से और Divide करेंगे 4 से और वैसे ही मंगेश के लिए 63,685 को अब अपना निकालो हाँ Profit 1 by 4 देंगे चलिए जी चलिए 3 by 4 मतलब 75% 1 by 4 मतलब 25% बोलो मितेश का कितना आता है? तो मारे तुस्यारी जिन्दगी बीच जाएगी मतलब calculation करने करने है कितना आया? 63,685 का 3 4 47,763 और 63,685 का 15,922 63,685 नहीं है 684 है तो यहाँ कितना चाहिए? 920 ठीक, कर लो करें 15,921 47,163 और 15,921 बाहर आएगा कितना? 63,684 तो यह टोटल होगे बेटा टैली, प्रोफिट और लास अकाउंट की देबिट साइड की और क्रेडिट साइड की पर भूलना नहीं प्रोफिट की सिंगल एंट्री होगी नहीं P&L में हुआ आए क्या? डेबिट तो उनके कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट बाइ नेट प्रोफिट हाँ जी हो गया पूरा ट्रेडिंग अकाउंट लॉक हो गया प्रोफिट और लॉस अकाउंट लॉक हो गया अब क्या बंद करने का? करन्ट अकाउंट अर नहीं ने बैलेंशिट का ऐसे बनेगी जब तक आप क्या निक टैली करते? करन्ट अकाउंट करन्ट अकाउंट में निकालेंगे तू बैलेंस CD और ये बैलेंशिट में दिखाना पड़ेगा क्लोजिंग बैलेंस तो आईए टोटल कीजिए और बताईए तो आजओ फिर सब लोग मिलके पाटनर के करन्ट अकाउंट को टैली करो टोटल आती मितेश की फिफ्टी फायू थाउजन फायू जीरो और उसके बैलेंस की जो क्लोजिंग बैलेंस से हुआ आता है 54,303 मंगेश की टोटल आएगी 20,161 और उसके करन्ट अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस आएगा 17,062 अब इन बैलेंस को कहां लेके जाएंगे ट्रेडिट बैलेंस है तो कुन से साइड में लायाबलेटी एकादे में डेविट बैलेंस होता तो कहां एसेड साइड पास्थोती क्या कर रहे हो अब भी दूद का दूद और क्या हो जाएगा पानी का पानी टैली होती बैलेंस शीट या नहीं होती चलो पिर इनर आउटर कॉलम की टोटल करो और बैलेंस शीट को क्या करो पहले टैली करो चलो टैली करो देखो त्री सिक्स्टी फोर और बैलेंस शीट की टोटल कितनी थ्री लैक थर्टी थाउजन थ्री सिक्स्टी फोर हो गया टैली आसाने की कठीन है आसाने तो अब मुझे बताओ कल के होमवर्क में किसको कोई दिक्कत गई क्या क्या है प्रॉब्लेम पेज नंबर बताओ कि पेज नंबर बताओ कि यह रूचा एन जुली वाला क्या प्रॉब्लेम इसमें क्या जमानी तुमको अच्छा सोलूशन गलत दिया हुआ है तो अन्रेकॉर्डेट सेल्स दिया है उन्होंने सेल्स में क्रेडिट भी किया और डेटर में एड़ भी किया अच्छा तो कोशन में नहीं दिया है पर एंसर में है तो मत लो नंद लो कोशन के इस सब से क्या करो एंसर सौ लो यह तो कोशन बदल दो अब जिसने चापा वो क्या बदलेगा कोशन और जिसने किया उसका एंसर कैसे आएगा जैसा कोशन है वैसा आएगा तो किसके किसके कॉपी में अन्रेकॉडेट सेल लिखा हुआ है मैं आ रहा है उदर देखने और कोई डाउट कौन से कोशन का उसके उपर वाला कोशन बना दू क्या इसका आर्डीडी अकाउँ देखो कोई नहीं चलो ध्यान से देखो अगर मैं ट्रायल बैलेंस में देखता हूँ क्या आर्डीडी कितने रुपे का है 1000 तो इस कोशन में देखो थोड़ा सा ध्यान से कोई बहुत बड़ी बात नहीं है आपकी समझ के लिए बना देता हूँ तो भई हम बनाएंगे कौन सा अकाउंट आर्डीडी अकाउंट देखो कैसा बनेगा जो बैलेंशिट में ट्रायल बैलेंस में दिया है पर्टिकुलर्स डेबिट और पर्टिकुलर्स क्रेडिट थान देंगे सब लोग आर्डीड का ऑल्रीडी बैलेंस ट्रायल बैलेंस में दिया है इसको क्या बोलेंगे अपन buy balance BD कितना है? कितना है? 1000 तो यह ले लिया मैंने RDD का balance अब देखो यहाँ पे कोई bad date है कि यह है इसको तो आमतोर रुपे मैं कहां debit करता हूँ? PNL वहाँ debit ना करते हुए कहाँ debit करूँगा? RDD में to bad date कुछ नहीं वहाँ डालना ही नहीं PNL में यहाँ डालू ना कितना रुपया? 400 ध्यान से देखो उसके बाद कुछ है क्या? नहीं अब जो कुछ है वो कहा है? adjustment में पहला adjustment क्या है? क्या है? क्या है? create a provision for bad date यह मैंने काट वाया था additional bad date कितना है? 1000 इसकी double entry क्या करोगे? PNL में debit होता है वैसे और data में से क्या होता है? minor PNL में debit करने की बज़ा यहाँ पर debit करो क्या नाम से? 2 additional bad date कितना रुपया? 1000 यह कर दिया यहाँ पर ध्यान से देखो इसको PNL में ना डालते हूए मैं कौन से account में डाल रहा हूँ? RDD अपन के उसे कोई फरक पड़ता नहीं और फिर मेरे को reserve or doubtful date बनाना है 3% on क्या sundry? Dater तो आओ ऐसा है कि इसका जो by balance to balance CD है इसका क्या है to balance CD वो किसके बनेगा 3% Dater के तो closing RDD कितना रहेगा मेरा जो balance end में चाहिए अब Dater balance sheet में कितने थे बताओ कहां है कहां है ये तो balance sheet में आपको दीखी रहा होगा मेरे को भी दिखा जाए कितने है 40 कोई adjustment से Dater घटे या बड़े रहे क्या ये bad date से तो भी ये 40,000 तो थे माइनस कितने होए additional bad date कितने 1,000 मतलब कितना ये 39,000 इसका कितना परसेंट चाहिए 3% तो ये आएगा 39,000 का कितना परसेंट 3% अब 39,000 का 3% कितना होता है 1170 तो इसका मतलब है कि balance sheet में मेरा RDD 1170 दिखेगा कितना दिखेगा 1170 मैं आपको balance sheet की सूरत भी बना के देता वैसे तो आप ही को बनानी थी तो आपको ऐसा दिखाना चाहिए था dators कितना बेटा यहाँ पर 40,000 less क्या करने थे आपको additional bad date कितना 1000 तो balance कितना बचा आपका 39,000 फिर इसमें से less करना था क्या आपको RDD जो आता आपका 1170 यह बात समझ में आई सबको अरे हां कि ना अब RDD account को ऐसा छोड़ देने से चलेगा क्या नई RDD account को क्या करना पड़ेगा balance करना पड़ेगा और इसमें जो भी कम जाद आए उसका इफे कहां देना पड़ेगा profit and loss account तो आओ ना इसमें बड़ी साइट की total कर लो debit side बड़ी है 2170 और 400 2570 अब 2570 में से 1000 गए तो कितना 1570 यह जाएगा by profit and loss account तो यहाँ पे credit तो P&L में debit तो आपका जब P&L बनेगा profit and loss account तो इसके debit में to RDD या bad date जो नाम देना है वो दे दो कितना दिखेगा 1570 और उनका देखो बाहर कितना आया है एंसर में 1570 कैसे आया है 1570 वो इधर add करते और क्या करते less इसको कुछ भी नाम देते old RDD, new RDD अरे वो है कुछ नहीं actually वो लोग क्या बनाते RDD account बनाते, कुंसा account बनाते RDD, RDD का opening balance कहा लिख देने का credit side, बराबर है closing में कितना चाहिए वो कहा लिखने का debit में, actual bad date और additional bad date PNL के debit में डालने की बजाए कहा डालने के, RDD के, उसके बाद RDD account को क्या करने का, balance एक ही सूरत में होगा, या तो balance इसके credit में जाएगा, तो PNL के debit में, और इसके debit में गया तो PNL के credit, as simple as it is यही तो है यह 157-0 उन्होंने कैसे निकाला, देखो उन्होंने 10 plus 10 plus 10 किया, minus 10 किया इसको old RDD बोलते है इसको 117-0 को new RDD इतना भंगड करने से अच्छा है, RDD का क्या बना लो, account rule एकदम एक ही है, actual bad date और additional bad date को PNL में debit करने की बजाए, कहां debit करने का RDD में debit करने का as simple, वैसे तो हमारे को देखो opening, closing balance, opening balance आप RDD दिया रहेता, closing balance हमें खुद को निकालना पड़ता problems हो, अब दिक्कत है किसी को कि concept clear हो गया clear हो गया, और अगर ऐसा नहीं करते हैं, और अगर ऐसा नहीं करते, तो यह actual bad date और additional bad date यह यहां डालने के बजाए, कहां डालते थे, PNL में और इसका दोनों का difference भी कहां डालते, PNL में ले देकि इफेक्ट वही जाता, 157 0 Are you getting my point? थोड़ा सा practice करो, work करो, understand करो conceptual clarity लाओ, किसकी working में, RDD की, मैं चाहता हूँ कि मेरे batch के किसी student को कभी भी RDD का किडा ना काटे किसी भी समय में आपको इसकी तकलिप होनी नहीं चाहिए, एकदम clarity clarity से आपको यह करते आना चाहिए और easy, technical और सही वे से करना है, ताकि कभी भी, कभी भी, कभी भी हमारा answer गलत ना हो, और कोई doubt homework में तो मैं homework check कर रहा हूँ कितने question दिये थे मैंने, first, second or third है ना, क्या fourth question किया जा सकता है क्या हर working note मुझे detail में चाहिए है, fourth question क्या बोलता है, from the following trial balance of PUSH and Arun, you are required to prepare trading profit and loss account stock wages, advertisement तीन साल का hidden adjustment दिख रहा है stock in hand, cost price और market price दिया है, interest on fixed deposit still receivable RDD 2.5% चाहिए संजी डेटर्स पे, यहाँ पे पहले से कोई RDD है ही नहीं अब सुनो ना मेरी बात है, यहाँ पे बहुत बड़ा twist है, twist यह है कि हमारे पास fixed deposit है कहां गया fixed deposit last, last, कितने रुपे का है 15,000 का, उस पे interest कितना मिलना चाहिए, 12,000 रुपे still receivable है, यहाँ पे already दिया है कि मिला कितना, यह मिल चुका है और 12,000 रुपे मिलना बाकी है तो आपको 12,000 की ही क्या करनी है double entry, क्या entry होगी interest receivable को debit और interest income को credit interest receivable का debit आप balance sheet में fixed deposit के साथ close कर सकते हो depreciation है goods से, और goods 8,000 destroyed by fire, and insurance company ने pay किया कि admit किया admit किया, कितने का 6 तो पहले तो कितने की entry बताओ 8,000 की, 8,000 की entry loss by fire को debit और goods loss by fire को credit, तो trading के credit में कितना जाएगा, 8,000 और P&L के debit में अंदर के column में कितना दिखेगा, 8,000 तो यह आपका trading account, यह आपका profit and loss account, और यह आपकी बने की बाद में क्या balance sheet, अब insurance company ने admit किया, बोला, कितने रुपे देंगे loss बड़ा की घटा, घटा, तो loss को credit, minus claim कितना, 6,000, तो बाहर दिखेगा कितना, 2,000, कर सकते हो सबको आता, alien पर बहुत खेले हैं, इसे खेल, तो इसको क्या mark करो question number कुन सा 4, page number कुन सा 30 हाँ कल टेस्ट है omg, तो फिर ये हो, एक homework नहीं दू क्या, ये भी नहीं दू, हाँ मंडे के लिए ले लो, फिर एक और ले लो, अरे मंडे को ही देना, अरे कल, कल तो test class नहीं होगा ना, तो मंडे के लिए दे रहा हूं ना, रूप हो ना, क्या नहीं नहीं करते हैं अप, नहीं, खैती में गयाच ले रही हैं, नहीं है क्या खैती में की ये, तो बारा बोजे test, बारा सिती, कल बारा सिती, नो, टेस्ट का टाइम कितना, ट्वेल टू, त्री, ओ माइगाड, फूल सिले बसकी ठीक है जाने तो, ठीक है जाने तो, ठीक है अपको हूंवर के और कल की टेस्ट के लिए सबको all the best, चक्दे पट्टे बिल्कुल दम लगा के है इशा, अभी मैं कल तुम लोग भूक लेके आना, तुम लोग टेस्ट देना, मैं तक तक क्या चेक कर दूँगा, ट्वेल की भूक लेके आना, ठीक है